मैं सुरिखा सिंग, बच्चो आपने चंदगेना से लोटती वे नामक कवीता का पहले भाग का वीडियो देखा होगा और आशा है कि आपको हवार समझ में आया होगा आज हम उसी कवीता से सेजबाग का ध्यान इस वीडियो में करेंगे तो पिछले वीडियो में हमने प्रपिती का अनुराग अचल हिल रहा है, तक की पंक्तियों का हमने अध्यान किया था, इस वीडियो में हम उसके आगे का करेंगे इसके आगी की पंक्तियां है वो इस प्रकार है कभी कि दारना थगरवाल जी जो है इन पंक्तियों में क्या कहते हैं वो देखे पंक्तिया इस प्रकार है इस विजन में दूर वैपारिक नगर से प्रेम की प्रिय भूमी उपजाओ अधिक है और पैरों के तले है एक पोखर, उठ रही इसमे लहरिया, नील तल में जो उगी है घास पूरी, ले रही वहगी लहरिया एक चांदी का बड़ा सा गोल कंबा, आँख को है चक मकाता, हैं कई पत्थर किनारे, पी रहे चुपचाब पानी, प्यास जाने कब भुझेगी चुप खड़ा बगुला डुबाए टांग जल में, देखते ही मीन चंचल, ध्यान नित्रा त्यागता है चट दबा कर चोच में नीचे गले के डालता है एक काले माथे वाली चतुल चिडिया, स्वेत पंकों के जपाटे मार फौरन, तूट पड़ती है भरे जल के हिर्दय पर एक उजली चतुल मचली चोच पीली में दबा कर, दूर उड़ती है गगन में बच्चों, इन पंक्तियों में कभी किरार ना थगरवाल जी क्या कह रहे हैं, अभी हम उदेखते हैं तो सबसे पहले, जो पंक्तिया हैं का इस विजन में दूरवै पारिक नगर से प्रेम की प्रियभूमी उपजाओ अधिक है तो पिछली कविता में वीडियो में आपने देखा था कि जो कभी है उचंद्रग्याना से लोट रहे थे और चंद्रग्याना से लोटते व समय उनके आँखों के सामने जो द्रिशे दिखाई दे रहा था जो प्रागुतिक सुंदरता दिखाई दे रही थी उससे वर्णन इसमें किये थे मानवी करण अलंकार को हो ने उप्योग किया था अब आगे जो है कभी क्या जो द्रिशे देख रहे हैं वो बता उसका वर्णन कर रहे हैं कि कभी कहते हैं इस विजन में दूर वैपारिक नगर से विजन कार्थ होता है मानव रहित जहां पर लोग निर्जन प्रांथ को हम करते हैं विजन तो कभी कहते हैं कि इस निर्जन प्रांथ की जो भूमी है वो मुझे दूर वैपारिक नगरों से अधिक प्री रहे हैं अब लोग कभी है वो नगरों को वैपारिक नगर क्यों कह रहे हैं तो क्या है बच्चों कि वैपार जो होता ह वेली पलाने करके लाए कि इस सब्सक्राइब हो तो उसके कर दोबार शोल विए GLAV करते हैं इसके बहुत करinta पर यहां पर इस मिलाव कि दो नहीं तो जहां पर लाब की बहुत होता हैसं कि अपने छाहर भूमी अधिक प्रिय है क्योंकि यहां की भूमी में प्रेम अधिक उत्पन होता है यहां की भूमी जो है वहां से प्रेम की उत्पादन अधिक होता है तो इस कवीता की पंक्ति में कभी यही कहते हैं कि इस विजन में धुर्वयपारिक नगर से प्रेम की प्रिय भूमी उनके पास नीचे पैरों के पास यह नीचे जो जमीन है उस पर एक पोखर है पोखर क्या है पोखर एक जलास है या तलाब है तो जलास है तलाब जो चोटा होड़ा आप लोगोंने सभी गप्राय काउं में देखा होगा तलाब होता है तो कभी उस तलाब जहां बैठे हैं उन लहर उट रहे हैं, उन लहरों के साथ तलाब के तल में भूरे भूरी घास हुगी हुई है, वह भी उनके साथ हिल रही है, ऐसा लगरा है मानों भी क्या हो रही है, लहला हा रही है, फिर आगे क्या कहते हैं, एक चांदी का बड़ा सा गोल खंभा आंक को है चक मकाता, और उस तलाब में एक बड़ा सा चांदी का बोल खंभा है, अब चांदी का बोल खंभा कैसे, आप सोचेंगे तलाब में चांदी का बोल खंभा क्या है, तो बच्चों यह है कि जब सूरी की रौसनी तलाब में पढ़ती है, पानी में पढ़ रही है, तो वह एक चांदी के चमकते एक खंभे के जैसे प्रतीत हो रही है ऐसा लग रहा है मानो तदाब के मंध्य में अगimento इस फ्राश कर सकते म सब्सक्री में आइसा लगा हुआ हैं और वेघ्यृद जैसे चमके रहा Кई का मतलतल रही हो ते आखों को चौर्टी आ पानी में परीशानि हो रही है तो वही कवी कह रहे हैं कि चांदी जो सूरी की किन्ने बढ़ रही है तालाब में वो एक चांदी के खंबे के जैसे प्रतीत हो रही है, लग रही है और उसे जो रौसनी निकल रहा है वो आँखों को चोधिया रहा है उसे देखने में परशानी हो रही है आगे है कई पत्थर किनारे भी रहे चुपचाप पानी प्यास जाने कब बुझेगी अब पोखर के किनारे कवी ने बताया कि उन्होंने तर्ला पोखर में लहरे देख लिया जो प्रखास भी देखें रहे गास के पर बंब रहा थी नुकल के किनारे प्तं पथरों पर जाता है पत्थरों पर जाता है व्हत्थर्ब Sebastian, जो किनारे की किनारे पर कई पत्थर है पत्थर जो है आधे पानी में दूबे हुए हैं तो उसको कभी कहते हैं कि पी रहे चुपचाप पानी ऐसा लग रहा है मानो कई सालों से लगातार पानी पी जा रहे हैं पी जा रहे हैं और उनकी प्यास जो है बुझी नहीं रही है तो ही कभी कहते हैं कि उनकी प्यास जाने क अब इसमें एकष्यात्म का उन्हों ने क्या किया है« इस परस किया है। जो पथर होNextка उन्हों ने जिवातमा आनि मनुस्यात जीऊ के समान मताया है कि जिवो के जिए इच्छाय होती है अनन्त होती है इतनी भी पूरी होती चली जाए लेकिन उनकी इच्छाओं का अंत महीं होता उसी तरफ अभी वहाँ पर कहा रहे है कि ये पथर कबसे पानी पिये जा रहा है लेकिन उसके बाद भी इनकी प्याज हुए बुश्ट नहीं र अब जो कभी है पत्धर देख लिया घांस देख लिये चांदी का खंभा भी देख लिया अब उनका ध्यान जो है उस पोखर में जो जिव जन्तु है उन पर जा रहा है बगुला कुनों ने देखा सबसे पहले बगुला एक सफेद रंग का पक्षी होता जिसके बारे में य पानी में खड़ा हो जाता है और इतना ज्यादा एक आग्रचित होता है एकदम ध्यान लगा लेता है कि मचलियों तक कोई अहसास नहीं होता यह पैता नहीं चलता कि वो कोई पक्षी है उन्हें ऐसा लगता मानू को यह लकडी है और नीडर हो कि इस बगुले के आसफास घ दबा लेता है तुसी का वर्टन यहां पे कभी कहते है कि एक झुप झुप खड़ा प्गुला डुबाय टांग जल्बे एक बगुला जो है ऊह पानी में पैरों को डुबा खड़ा ध्यान लगां कर खड़ा है और जैसे ही कोई चंचल मचली मीन का मतलब होता है मेन का आर् द्यान निद्रा को ध्यान कर तुरंग मछली को अपने दॉच में दबाता है और अपने गली के नीचे उतार लेता है गलीरे को असलता है आगे बगला को देखाuiten अब उन्होंने क्या आप क्या दिखते जैसे ही कोई सफेद, चन्चल, सफेद मच् commitment फैलाती है, और पानी में एक चोच दुआ कर उस मचली को दबाती है पीले चोंच में उस मचली को दबाती है और लेकर दूर आजमान में उर जाती है आगे की पंतियां देखिए क्या है कभी कहते हैं और यहीं से भूमी उची है जहां से रेल की पटरी गई है ट्रेन का टाइम नहीं है मैं यहां सचंद हूँ, जाना नहीं है चित्र कूट की अंगर चोड़ी, कम उची उची पहाड़ियां दूर दिशाओं तक फैली है बाज भूमी पर इधर उधर दिवा के पेड काटे दार कुरूब खड़े है सुन पड़ता है मीठा मीठा रस टपकाता सुगे का स्वर टे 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 सुन पड़ता है पनस्थली कहिदय चीर्ता उठता गिर्ता सारस का स्वर टिरंटो टिरंटो मन होता है उड़ जाओं मैं पर फैलाए सारस के संग जहां जुबल जोड़ी रहती है हरे खित में सच्ची प्रेम कहानी सुननू चुपे चुपे अब जो कभी है वो पोखर तो देख लिए उसके आगे कभी क्या देखते हैं इन पंग्यों में कभी ने उनका उस कवर्नन किया है कभी का ध्यान जो है पोखर से हटकर थोड़ी दूरी पर एक उची जमीन के उपर जाती है और यही से भूमी उची है जहां से रेल की पट्री गई है ट्रेल का टाइम नहीं है कभी कहते है कि और यही से थोड़ी थोड़ी पर जो भूमी है वो थोड़ी उची है थोड़ी सी सम्तर से उठकर उची है और वहां से रेल की पट्री जा रही है लोगों मेंने भी देखा होगा कि ट्रेन की पट्री आकसा थोड़े उचे स्थान पर होती है तो वहाँ से ट्रेन की पट्री है जा रही है और फिर कभी कहते हैं कि ट्रेन का टाइम नहीं है अभी ट्रेन के आने का समय नहीं हुआ है अब इसमें मैं आपको इत्याहां दिलाती हूँ कि आप यहां पर देखिए रेन, ट्रेन और टाइम यह तीनों क्या है विदेशस सब्द है आप लोगों ने पढ़ा होगा तस्थम सब्द, तद्भाव सब्द, देशस सब्द और विदेशस सब्द तो हिंदी हमारी इसी रेकनी सब्द भाव स goda जाती है. क्योंकि इस में कई भाव से जो सब्द है, वाज इसके अभी नग बन गये है कि हम उने हिंदी के ही सब्द माल लेते हैं . उस ने हिंदी सब्द का प्रयोका है कभी ने तो कभी कहते हैं कि ट्रेल कि पढ़ी गई है और ट्रेन का अभी समय नहीं हुआ है, ट्रेन का समय अभी नहीं हुआ है, मैं यहाँ स्वच्छन्त हूँ जाना नहीं है, कभी कहते हैं कि मैं यहाँ पर बिल्कुल स्वतन्त हूँ, स्वच्छन्त का मतलब होता स्वतन्त हूँ, मैं यहाँ एक दम स्वतन्त हूँ, मैं जितनी छित्रपुट के चेत्र में चित्रकुट अंतर प्रदेस का पठारी इलाखा है, पठारी एलाखा आप जालते होंगे, उठी-नीची जमीन फुमी मुद्ध थोड़ा फ्ट्वचाव होती है, तो कभी कोई कहते हैं कि दूर तक चित्रकूट की जो प्राकृतिक बेडोल पहाडिया है वो दूर तक फैली हुई है दूर चाहिए बतलब जिधर हर दिशाओं में जिधर देखता हूँ दूर दिशाओं तक पहाडिया फैली हुई है बाज भूमी पर इधर उधर रिवा के पेड़ काटेदार कुरूब खड़े है और उस बाज भूमी बाज करत होता है बंजर चहां पर पादन नहीं होता या बहुत कम मात्रा में होता है उसे हम कहते हैं बाज भूमे बाज है बंजर भूमी तो कभी कहते हैं कि चित्रकूट की यहां पर दूर दूर तक रिवा की पेल खड़े हैं तो रिवा की पेल खड़े हैं और बड़े ही कुरूम दिखाई thank you अब कहते हैं कि बड़े ही कुरुम है जहां देखता हूं और के पीर ही दिखाई पड़ रहा है चेतरगुट के पहाड़िया देख रहे हैं, ग्रीमा के पेर देख रहे हैं, अचानक उन्हें क्या सुनाई देता है, सुग्य का मीठा स्वार्शु का तोता, जिससे अब सम्चानते हैं, हरेरं का लाल, जिसके लाल चोच होती है, और जो उन्हें मनुश्यों की नकल करता है, कभी कहते हैं कि शुग्य का मीठा स्वार्ज, टे-टे-टे कर रहा है, वो उसनाई बढ़ रहा है और साथ में उसके क्या सुनाई दे रहा है, कि वनस्थली का हिदय चिर्ता, उठता-घitchen ता सारस में सुनाई भड़ रहा है, उसके बारे उसका स्वार्ज है, टिरंटो-टि वो वहाँ के प्राकितिक द्रिश्ट से उसकी सुन्दर्दा से इतने अधी प्रभावित होते हैं कि कहते हैं मन होता है उर जाओं मैं पर फैलाए सारस के सार जहां जुबल जोड़ी रहती है हरे खेत में सच्ची प्रेव कहानी सोगो चुपे-चुपे कभी कहते हैं कि मेरा मन इसे ही करता है कि मानो मैं इन्ही सारस के साथ अपने पंको को फैलाकर उर जाओं और उन्हारे खेतों पे चले जहां पर ये जुगल-जोड़ी जुगल-पेय एक कविता की से स्पंक्तियों का भावार आसा है कि आपको भावार समझ में आ गया होगा Thank you